ATN LIVE और मैं हूं चंदन। सीवान नगर परिषद चुनाव का जो परिणाम है वो धीरे धीरे अब आना शुरू हो गया है। आपको बता दें कि कुल 45 वार्ड है और ऐसे में आपको बता दें कि एक नंबर वार्ड की जो मतगणना है वो पूरी हो गई है और उसके परिणाम भी सामने आ गए हैं। जैसे कि जो जानकारी मिल रही है कि जायदा खातून वहां से पार्षद पद पे निर्वाचित हुई है। भादा कला के जो उनके अभिकर्ता यहाँ पे मौजूद है हमारे साथ मोहम्मद जलालुद्दीन खान, ये बताएंगे क्योंकि ये लोग वहाँ पे थे जब मतगणना चल रही थी। वार्ड संख्या एक जो भादा कला का इलाका है और वहां से जायदा खातून को विजय हासिल हुई है। दूसरे नंबर पे सावित्री देवी है। बताइए क्या कुछ परिणाम सामने आए हैं?
बहुत अच्छा परिणाम है, जैसे कि पाँच सौ पंचानवे हम लोग को मिला है, ठीक है। आ जो एंड्स पार्टी थे दो नंबर में, उनका तीन सौ पचपन मिला है, ठीक है। और
मतलब कि कौन जीता है भादा कला जो वार्ड संख्या एक?
एक नंबर वार्ड है और जिसमें जायदा खातून है, ठीक है। उनका पति शमशाद अली है, हम उनका करता है मोहम्मद जलालुद्दीन खान, ठीक है। और यानी कि पूरा मान के चलिए कि जितना जो समूह के लोग सारे लोग सहयोग से हम लोग जीते हैं, सबको बधाई देते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं कि बहुत अच्छे तरह से हम लोग को सपोर्ट मिला है और हम लोग जीते हैं।
अनाउंस हो गया क्या ये ज़्यादा?
जी अभी अनाउंस होने वाला है जी, अब जैसे दूसरे चरण
मतलब ये फाइनल रिपोर्ट आप अंदर थे आप अपने?
जी जी वही तो उनका रिपोर्ट लिए हुए हैं और उनका।
ये जो अभिकर्ता हैं और ये जायदा खातून के वार्ड संख्या एक जो कि भादा कला का इलाका है और उसमें आपको बता दें कि जायदा खातून को पाँच सौ पंचानवे मत प्राप्त हुए हैं। दूसरे नंबर पे है सावित्री देवी जो कि 355 मत है और उसके बाद तीन चार और कैंडिडेट हैं, यानी कि ये उनके अभिकर्ता हैं और ये लोग अंदर थे। और ये जो अभी सूचना आ रही है कि एक नंबर वार्ड से इसकी शुरुआत हुई है, मतगणना जो है वो शुरू हो गई है। कुल पैंतालीस वार्ड है और उसमें जायदा खातून जो एक नंबर वार्ड है वहाँ से पार्षद बनी है, नौ निर्वाचित हुई है, जो कि वो नया इलाका था और आपको बता दें शहरी क्षेत्र में जुड़ा था। पहली बार वो ये नगर परिषद में आया था, पहले वो पंचायत में हुआ करता था, वहाँ से जायदा खातून वहाँ से चुनाव जीत गई हैं। और देखना होगा कि धीरे धीरे जो रिजल्ट आ रहे हैं कौन कहाँ से इस बार जीत रहा है, क्योंकि कहा जा रहा है कि काफ़ी कड़ी टक्कर है, काफ़ी दिलचस्प मुकाबला होगा, चाहे जहां भी होगा, जहां भी जो भी उम्मीदवार थे, चाहे चेयरमैन के उम्मीदवार थे या फिर डिप्टी चेयरमैन के या फिर पार्षद के, वो तमाम लोग अपनी एरी चोटी एक कर दिए थे। और इसको लेकर के पहला रिजल्ट सामने आया है वार्ड संख्या एक जो कि भादा कला से जायदा खातून ने बाजी मारी और वहां से सावित्री देवी दूसरे नंबर पहुंची है। भादा कला जो कि नया जो वार्ड बना और उसके बाद से नए वार्ड में वो एक नंबर वार्ड बना और पहले पंचायत था लेकिन अब नगर परिषद में आ गया, तो इसलिए वो जायदा खातून पर लोगों ने भरोसा जताया है और जायदा खातून को वार्ड संख्या एक से वार्ड पार्षद बना करके निर्वाचित घोषित घोषित किया है। अभिकर्ता जैसे कि उनके थे, उनका कहना है थोड़ी देर में ऐलान भी होगा, उसके बाद से तमाम जो खबर होगी वो हम वार्ड से लेकर के कौन बन रहा है चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन, वार्ड पार्षद, पैंतीसों वार्डों पर हमारी पैंतालीसों वार्डों पर हमारी पैनी नजर बनी रहेगी। ATN LIVE लगातार आप देखते रहें और तमाम जो काउंटिंग से जुड़ी, मतगणना से जुड़ी जो खबरें हैं वो हम आप तक पहुंचाने का काम करते रहेंगे। हमारे सहयोगी आशीष के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, सीवान।